हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आज के इस वीडियो में बात करेंगे वेटैलिटी टी ट्वेंटी ब्लास टूथाउसन ट्वेंटी टू के सिक्स्टीन्थ मैच के बारे में जो की वार्विक सायर वर्सेस डरहम के बीच है और इस मैच को आपास साम के साथ बजे से देख सकते हैं फ्रेंड्स और यह मैच इंगलैंड के एज वेस्टन क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाने वाला है पिच की बात की जाए तो पिच बैटिंग को सपोर्ट करेगी इस पिच पर एक मैच खेला गया है फ्रेंड्स जिसमें फर्स बैटिंग करने वा वाली है वह हुमिडिटी 81% रहने वाली है तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं पहली बार देख रहे हैं मेरी वीडियो को तो मेरे इस चैनल को सस्क्राइब करके नोटिफिकेशन बल को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके अब अगर वार्विक सायर के पिछले 10 मैचेस में विनिंग परसेंटेज देखा जाए तो 50% वार्विक सायर की जीत हुई है वहीं डरहम के पिछले 10 मैचेस में विनिंग परसेंटेज देखा जाए तो 20% मैचेस में उसने जीत हासिल की है अब अगर Warwick Sire के पिछले 5 matches की बात की जाए friends तो 4 matches में जीत हुई है एक match में हार हुई है वहीं डरहम के पिछले 5 matches को देखा जाए तो 4 matches में हार हुई है एक match में जीत हुई है और अगर previous year के 10 hit 2 head matches की बात की जाए friends तो 7 times Warwick Sire की जीत हुई है 3 times डरहम की जीत हुई है और अगर पिछले 5 matches के अधार पे team analysis किया जाए तो opening के मामले में दोनों ही team strong है वही middle order में भी दोनों team strong है batting depth की बात की जाए तो दोनों team strong है pace balling में दोनों ही team average है spin balling में दोनों team strong है अब अगर winning percentage की बात की जाए friends तो ये match 60-40 का है 60% Warwick Sire वहीं 40% डरहम अब अगर match winner की बात की जाए friends तो दोनों team को compare करने पे Vitality T20 Blast 2022 के इस 16th match में हमारे analysis के अनुसार Warwick Sire के जीतने के chances जादा है लेकिन final prediction आपको टेलिग्राम पे ही दी जाएगी friends इसलिए टेलिग्राम को जोइन करना जरूरी है जिसका link आपको comment section में pin के हुआ मिलेगा तो join हो जाएं उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है friends तो वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर लें और notification bell को press करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके साथ ही साथ जादा से जादा लोगों को ये वीडियो सेर करें friends मुलाकात होगी अगले वीडियो में वीडियो को अन तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद